चाह जी question number 21 को solve करते है question number 21 बोलता है which of the following is the effect on net profit if a business decreases the provision for doubtful debts अगर एक business का provision decrease होता है तो क्या होगा expense कम होगा expense कम होगा यानि कि income वोको रही होगी और it will increase the profit a answer होगा 22 what is the nature of allowance for doubtful debts account contra asset account पिछले mcqs में भी SMC की हो आया था हमने इसको अंसर किया था 23 is there a difference in bed and doubtful debt bed or doubtful debt में क्या difference होता है no they are interchangeable yes वी में लिखावा है yes that is referred to an account receiver that has been clearly identified as not being collectible whereas a doubtful debt is an account receivable that might become a bet debt at some time in the future ऐसे यह होता है bet debt का मतलब होता है hundred percent confirm है और doubtful debt का मतलब यह होता है कि आपको doubt है कि बात में यह वह यह वाले पैसे नहीं मिलेंगे तो 23 का answer होगा भी 24 what is the double 80 for recording write-off of any of debts यानिके bet debts को अगर write-off करना हो तो क्या इंट्री पास होगी bet debt expense debit और accounts receivables credit यह इंट्री हम basic lecture में पढ़ चुके हैं 25 numerical on first June 800,000 goods are sold with credit terms of one slash 10 and slash 30 how much should the seller expect to receive if the buyer pays on eight June देखें one slash 10 का क्या मतलब होता है one slash 10 का मतलब होता है ति अगर कोई within 10 days मुझे payment करेगा तो मैं इसको एक परसंट का discount दूलगा तो अगर किसी को मैंने आठ लाग रुपे की चीज़ें दी हैं बेची हैं पहरी जून को और वह आठ जून को मुझे पैसे पे कर देता है यानि के दस दिन के अंदर तो उसको एक परसंट का discount मिलेगा और आठ लाग का एक परसंट जो है वह 80,000 बनता है तो 80,000 रुपे का जो है वो discount होगा आठ लाग रुपे में से अगर मैं 80,000 रुपे माइनस कर देता हूं तो मेरे पास बच जाते हैं 792,000 रुपीज ये मुझे receive होगे तो 25 का answer C होगा 26 on first June 800,000 goods are sold with credit terms of one slash 10 and slash 30 on 3 June the customer returned rupees 100,000 of the goods how much should the seller expect to receive if the buyer pays on 8 June आठ लाग रुपे की total चीज़ें थी आठ लाग रुपे की चीज़ों में से एक लाग रुपे की चीज़ें यो है उसमें कोई fault होगा वो उस customer ने मुझे वापस कर दी अब जब एक लाग की चीज़ें वापस कर दी तो अब कितने की चीज़ें मच गई गई साथ लाग की ये जो साथ लाग रुपे की चीज़ें थी इसकी payment मुझे आठ जून तक हो रही है यहांद जूं के अदर अदर हो रही है तुछ को मैंने वन परसेंट डिसकंट डिआ ओगा वन परसेंट डिसकाउंट लिने का मतलब यह कि 70,000 रुप्य का डिसकाउंट मिलाओ गांति तुझी साथलाक रुपए वाली होंगे अच्छा साथ हजार बनता है सॉरी साथ लाग का एक पर्संट वह ना वो साथ हजार बनता है मैंने गलत लिख दिया सेवन थाउजन बनता है तो सेवन थाउजन का डिसकाउं बच गए 6893 थाउजन तो भी आंसर होगा 27 विच अमांट शुल भी विच अकाउंट शुल भी क्रेड़ेट फॉर 180,000 वन राइटिंग ऑफ दी अकाउंट कौन सा अकाउंट क्रेडिट करेंगे अगर मुझे बेड़ेट्स राइट आफ की एंट्री पास करनी है तो राइट आफ की एंट्री होती है इसको क्या कहते हैं इसको हम लोग 28 का आंसर है एजिग एनलेसिस कहते हैं कहने का मक्सद यह है कि हम एक टेबल बनाते के एक से तीस दिन पहले किसको बेची थी चीज़ें एककत्र से लेकर सिक्स्टी डेस के बीच में किसको चीज़ें बेची थी यानिके फॉर एक्जामपल एट से मैंने किसी को अगर फर्स जैनुरी वाले दिन पाथ सो की चीज़ें बेची और मैं अगर पंद्रह जैनुरी को कोई टेबल बना रहा एजिंग बना रहा हूं तो मैं 500 रुपे इधर लिखूंगा क्यूंकि अगर यह 15 जैनुरी को मैं टेबल बना रहा हूं तो इस बंदे को जिसको मैंने पहली जैनुरी को चीज़ें बेची थी 500 रुपे की उसको अभी तो कोई आठ दिन में लेकिन अगर लेट से यही टेब वाले एक कॉलम होता एक कॉलम होता 31-60 मैं 31-60 वाले कॉलम में 500 लिख ता इसको हम एजिंग ने डेसे क्येते हैं कि इसने कितने पहले हम से चीज़ें खरी दी थी 29 अधो ओपिंग बैलेंस फालावंस फॉर आउट फॉलिट अकाउंट इस वाल बहुत सारे हमने करें सीदा सीदा हम करेंगे यह के रीचीवेबल्स का जो क्लोजिंग एक लाग का बैलेंस उसका हम दे लेंगे पांच परसंट जब हमें एक लाग का पांच परसंट देते है तो वो बन जाता है 5000 रुपए जो हमारा ओपनिंग था वो हजार था ब्रॉट डाउन हजार था केरे डाउन जो है वो 5000 है यानिके 4000 का इजहाफु इसाफा यानिके इंक्रीज इनक्रीज यानिके पी-चैने में 29 बियन्सर उगहाब की चार हजार का एक्सपरेंस इंसरोगा अच्छा तो अब यहां पर बात सारी है कि सबसे पहले तो हम यह देख लेते हैं कि हमारे पास हुए ना वह बेट कितना होगा ठीक है अच्छा इस पहले जो हमारे पास बैजेंश आ रहा है वह पांसर ठीक है डाइट इस्ती थाउजन का सेवन पर्संट कितना होता है शिश्टी थाउजन का सेवन पर्संट होता है चारहजार दोसों आफ्टर दी एप्रोप्याइट एडजस्टिंग एंडि तो रिकादनाईज दी वेड़ेट एक्पेंस दी अलाविंस एड़ दाउट फूल एडट अकांट शोल हैवट डेश ग्रेट वेलेंश च्छा यह कुछ खत्रे वाला सवाल लग गया है था अलाविंस फॉर डाउट फॉल डेट्स अकांट है यह एंड ग्रेट वेलेंश प्रायर तो एडजस्ट्मेंट अफ रूपीज फाइवन ग्रेट अग्रेट अर एस्टिमेट एट सेवन पर्संट अफ रूपीज सिक्टी थाउ सिक्स्टी थाउजन रूपीज के रिसीवेबल थे चार अज़ाज़ दोस्टो का बेट अगर हो गया सिक्स्टी थाउजन माइनस चार अज़ाज़ दोस्टो अब बच गया है 55800 अफ्टर दी अप्रोपीट अज़सिंग एंट्री रिकाज़नाइज दी बेट एक्सपेंज दी आलाउंस फॉर डाउट फुल अकाउंट शुल है वर डैश क्रेड़िट बैलेंस यह बड़ा कोई अजीब सा सवाल है एनिवेज मैं इसको देखके बता दूँगा मेरे साब सब्सक्राइब से देखें रिसीवेबल का क्लोजिंग बैलेंस वह वह 55,800 बनता है ठीक है और मजीद तो कुछ ऐसे बात समझ में नहीं आती है अच्छा जो बुक में आंसर दिया वह इसका एंसर दिया वह है लेकिन एंसर किस लॉजिक से दिया वह है वो नहीं पता क्योंक को मैंने जब मजीद रिसर्च किया या देखा तो मुझे क्या कंक्लूजिन मिला फिल्हाल जो है वो इस रिकॉर्डिंग में इसको ऐसे जाने में ताके आप लोगो भी पता चले 30 में कोई मसला है 31 गुट्रेडर्स एटी अकांट से वेबल टोटल 80,000 at a year and these include 900 of long overdue debts that might still be recoverable but for which gt has created an allowance for doubtful debts gt has also provided an allowance of 1582 which is 2% of other receivable account balances what best described gt's doubtful debt allowance as at year 8 साल के आखिर में कम्टनी के जो है ना वो टोपल जो प्रोविजन्स होंगी वो कितनी होंगी देखें इस ऐसी अजार के balance में 900 रुपए ऐसे हैं जो बहुत अर्से से किसी ने पे नहीं किये और ऐसा लगता है कि शायद पे नहीं होंगे तो gt ने इसकी एक specific allowance बना दिया specific allowance क हमने concept पढ़ा है कि किसी एक specific debt पर मुझे जो है वो एक specific percentage लगानी हो या मुझे यू लगता है कि या 900 रुपए ये वाले इस बंदे वाले शायद ही मिलेंगे इसके इलावा जितना भी balance है उस पर इस दो परसंट की provision लगाई भी है यह general allowance या general provision कहलाती है वो है आपके पास 15 1582 तो इसका मतलब यह हो गया कि हमारे पास doubtful debts कितने होंगे एक specific allowance है 900 की और बाखी जो general allowance है 1582 की 31 का यह answer होगा 32 opening balance और जमाल enterprises receivable expense allowance was 1000 opening balance जो था जमाल के receivables के expense allowance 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 for doubtful debts को मुस्ट रही थी जमाल रोटो 4000 और बेटे दिरिए यह the closing balance on the doubtful debts allowance was 1200 what is the total charge to Jamal enterprises statement of profit or loss in respect of receivables तेकर से जरा आसान करूंगा opening balance 1000 closing balance 1200 है allowance 200 increase हो है 4000 का दूसरा expense है तो total answer 4232 का डी answer होना चाहिए 33 the turnover turnover sales का दूसरा नाम होता है इनने entity was 2 million and its accounts receivable 5% of turnover receivables कितने वे 2 million का 2 million का 5% 2 million का 5% कितना बनता है 2 million का 5% जो यह ना वो बन जाता है एक लाख ठीक है यहां पर हम यहां पर ब्रॉड डाउं लिखते हैं यहां पर करेड़ाउं लिखते हैं लिखते हैं अलाविंश कितनी है है 4% तो इसका 4% कितना होगा एक लाख का 4% कितना होता है एक लाख का 4% मेरे ख्याद में पच्छा सो होता है एक लाख का 4% 4000 होता है और वह बोलता है कि विच वूर्ड मेंग धी अलाविंश one third higher higher than the current allowance ऐसा करने से ऐसा करने से आपकी जो ओपनिंग जितनी भी अलाविंस थी न यह क्लोजिंग उससे वन थर्ड ज्यादा होगी एस्यूंग करो ओपनिंग एक्स थी एक्स का वन थर्ड जब हम एक्स में ही एड करेंगे तो क्लोजिंग बनी चाहिए यानिके 4000 बनना चाहिए तो एक्स प्लस वन ओवर थ्री एक्स इस वन फ्लस वन ओवर थ्री जाने कि यह बन जायेगा 4000 इस इकस की वैल्यू कितनी बनेगी 4000 Dreight Sight पर जाएगा तो 3000 SARAH से बमंटि चाहंच से है वो opening से one third ज्यादा होना चाहिए तो आप 4000 यानिके closing पर ही पहुंच रहे हैं अब उसका यह सवाल था how will the profit for the period affected by the change in allowance allowance एक हजार रुपे से increase हुई है एक हजार रुपे से allowance increase हुई है तो profit and loss account में एक हजार का expense record होगा profit will be reduced by 1000 यानिके 33 का answer a 34 the allowance for doubtful debts in the ledger of boom boom traders at 31st of October was 9000 during the year ended 31st October 2022 recoverable debts of 5000 were written off accounts receivable balance at 31st October were 120,000 and VVT's policies to have a general allowance of all person what is the charge for bed and doubtful debt expense is the statement of profit and loss for the year ended this same-same तरह के सवाल है अगेन आपके पास एक उपिंग allowance है नहाजार का अच्छा यहाँ पर यह लिखावे ए रेकवरे बेड़ डेटर फाइट वर रेटन और रेटन और रेटन आफ का मतलब माइनस हो चुके हैं तो एक लाग वीस हजार का डारेक्ली पांच परसंट दे लेते हैं उससे हमारा ख्लोजिंग आ जाएगा लोजिंग बन जाता है हमारा छे हजार रुपई इसका मतलब यह हो गया कि जो प्रोविजन है ना वह तीन हजार रुपई से क्या हो रही है का मोरे कम होने का कमत्ब क्या है इनकम तो पांच हजार का बेड़ यह और तीन हजार की इंकम है पांच हजार और तीन हजार को नेट ओफ करेंगे तो दो हजार रूपए का एक्सपेंस होता थर्टीफोर का आंसर यह होगा ऐसा ही दिटो सवाल शुरू के mcqs में आया था उसको मैंने लिखके सॉफ किया थर्टी फाइफ द्यूरिंग यार एंडे थर्टी फर्स डिसम्बर टूथाउजन इन नाइंटीन फैसल डेडर्स टॉन ओवर टूटल मिलीएं इसपन सिवेबिल आमा पूणी को फुरर परसंट ऑफ दी को देंगाउवट विशेज गchasन इसदाफि परसंट प्रसंट थ्री इनपने चाहर्ण सब्सक्राइबिक को सिर्ट रिस्ट इस्वेभर इस टूब हडिएट को यह वेस्टू मय चैवाउनस बसे इसनट थी चेजित है तो इससे होती है वह एक से क्लोसिंगा वो मैने सड़ी सदी करदी इसके बाद इससे लिखाबा था कि and discovers that allowance as a result is 25% higher than than it was a year before यानि कि जो brought down था ना जो brought down था अगर brought down x था तो x में आपने 25% of x add किया यानि कि opening को 25% से भढ़ाया तो आपके पाद 3600 यानि कि closing आना चल गया तो 1 x और 25% का मतलब होता है 0.25 x is equals to 3600 यानि कि 1.25 x is equals to 3600 यानि कि x is equals to 3600 divided by 1.25 यानि कि 2880 2880 2880 अब इन्होंनों का जो difference है वह साथ सो बीस रुपए आ रहा है साथ सो बीस रुपए प्रॉफिट और लॉस अकांट में गया होगा चीक है इसके इलावा क्या है तो net expense 3770 का होगा 35 का आंसर जो है वो सी बनेगा अगले सवाल इंशाला अगली आने वाली वीडियो में सॉल्स करते हैं झाल